Hello friends, welcome to my channel ग्यान दरपन भाई राजू सिंग आज हम लोग shapes name in English and Hindi यानि आकरितियों का नाम हम लोग English और Hindi में लिखना सिखेंगे तो आइए सुरू करते हैं यहाँ पर कुछ shapes दिये गया है उन shapes का नाम लिखना है कि यह कौन सा shapes है तो यह वाला है फस्ट में है a square इसको हम लोग a square करते हैं इसको हम लोग लिखेंगे a square को हम लोग बोलते हैं हिंदी में work करते हैं दूसरा है rectangle इसको हम लोग इसका आमने सामने का यह जो line है वो बराबर होता है तो इसको हम लोग rectangle कहेंगे जिसको लिखेंगे हम लोग r e c t a n g l e rectangle rectangle का मतलब होता है आयत rectangle का मतलब आयत इसके बाद third number में हम लोग देखेंगे इसको बोलेंगे triangle इसको हम लोग बोलेंगे triangle तो triangle को हम लोग लिखते हैं t r i a n g l e triangle triangle को हम लोग हिंदी में लिखते हैं त्रिकोन या त्रिभूज हम लोग इसको त्रिभूज भी कहते हैं या त्रिकोन कहते हैं चेनली त्रिभूज बोला जाता है number four में है Oval the number four में है हमारा Oval इसको हम लोग pero ready il what Excel कहेंगे यानी ओल का मतलब होता है क्या ये अंडाकार ये त्रहुजा अंडे के समान होता है ओवल में तो इसको हम लोग बोलेंगे अंडा कार ओवल मींज अंडा कार इसके बाद है हमारा इसको क्या कहेंगे कौन नमबर फाइब में है कौन यह जिनरली बड़े का जो हम लोग बड़े पार्टी में जो कैप पहनते हैं वो बड़े पाटी का कैप की तरह यह नजर आता है जिसको हम लोग बोलते हैं कौन कोन को और हम लोग क्या कहेंगे शंकू हिंदी में इसको संकू कहेंगे यह संकू के आकार का होता है इसके बाद है सरकल यह जो गोला है शिक्स नमबर में यह गोला इसको हम लोग बोलेंगे सरकल सी आई आर सी एल ई सरकल सरकल मिन्स क्या होता है गोला सरकल मिन्स गोला ओके और इसके बाद है यह number seven में है cylindrical number seven में है cylindrical yes जो है सेफ है वो cylindrical cylinder के समान है यानि बेलन के समान इसको हम लोग लिखेंगे c c y l i n d e r cylinder को हम लोग बोलेंगे बेलन हिंदी में इसको हम लोग बोलेंगे बेलन यानि की जो घर में रोटी बनाने वाला जो बेलन होता है उसी के आकार का यह होता है बेलन या बेलन कार बोलेंगे या बेलन के समान होता है चलिए एक बार हम लोग उपर से इसको रिवाइस करेंगे shape name in English and Hindi आकृतियों का नाम जो है हिंदी और English में फर्स्ट नमबर है a square a square means होता है वर्ग नमबर टू है rectangle र-e-c-t-a-n-g-l-e rectangle means होता है आयत नमबर त्री है triangle जिसको t-r-i-a-n-g-l-e triangle means होता है तिर्भूज या त्रिकौन जेनरली हम लोग त्रिभूज ही इसको बोलते हैं इसके बाद है four number oval oval means होता है अंडाकार इसके बाद number five में है कौन जो यह संकू के आकार का होता है बड़े पार्टी का जो cap हम लोग पहनते है टोपी उसके आकार का c-o-n-e कौन कौन means होता है संकू हिंदी में हम लोग संकू कहते हैं नमबर six है circle यह गोला है c-i-r-c-l-e circle circle means होता है गोला और यह number seven में है cylinder c-y-l-i-n-d-e-r cylinder means होता है बेलन यह सब हो गया हमारा आकरितियों का नाम यानि की safe name ओके थैंक यू